हेलो दोस्तों अगर आप 10 के शात्रों तो लेकर रहा चुक है मैत का बिल्कुल ओरिनल पत्र ठीक है आपका बीसे कोड 110 रहने वाला है सभी के लिए सेट कोड ए रहने वाल है मादमिक उत्रेक्षर परिच्छा यानि के सेंटर एक्जाम का बिल्कुल रियल पेपर होने वाला ह गड़ित का चली बिना देरी कोई पेपर को एस्टार्ट करते हैं देखिए इसका सब्जेक्टिव कोशन हमारे सकेंड चैनल पर मिल जागा जिसका लिंक आपको वीडियो के डिक्रूप्स में मिल जागा आप वहां से जाकर चेक आउट कर लिएगा चली बिना देरी कोई प बताएंगा तो वीडियो में बिल्कुल अंतीम तक बने देगा इसका सब्जेक्टिव कोशन का लिंक आपको वीडियो के डिक्रूप्स में मिल जागा आप वहां से जाकर देख सकते हैं दिया है एक नमब कोशन यदि पी बराबर एपटे टू कमा चार विंदू है ए आपका बील्कुल राइटेंगों हो जाएगा और राइखिक हो तो उनमें बने तीरी भूझ का छेत्रफल क्या होगा तो हो जाएगा आपका बी राइटेंसवर हो जाएगा अगर आप चानल पना है चाले को सब्सक्राइब कर लिए तो चैले को बढ़ते हैं आगे कोशन आ तो उसके गेंद्रक के निरे सांग होगे तो क्या हो जाएगा ओप्सन क्या हो जाएगा तीसरा का भी आपका राइट एंसवर हो जाएगा चार नमबर कोशन है यादि तिरभूज A B C में A D कौन B A C अर्धक है तो A बराबर A B बराबर 10 cm, A C बराबर 14 cm, A B C बराबर 6 cm हो तो DC का मान क्या होगा तो DC का मान 3.5 हो जाएगा चार नमबर कोशन का आपका राइट एंस वर आप्सन भी हो जाएगा चले पांच नमबर कोशन के और बराबर A B C में D E बराबर B C है समनानतर ठीक है इस परकार की A D बटे में D B बटे में 3 बटे में 5 यादि A C पर पांट 6 cm हो तो A E का मान क्या होगा तो 3.1 cm पांच नमब कोशन के और बढ़ते हैं 6 नमबर कोशन देए यादि दो समरूप तिर्भूज का संगत बोजा का अनुपाथ 5 नुपाथ 6 हो तो उनके पड़ी माड़ों का अनुपाथ होगा तो कितना होगा तो 25 नुपाथ 36 हो जाएगा 6 का आपसन ने आपका बिल्कुल राइट एंस वर हो जाएगा साथ नमर कोशन देए तिर्भूज ABC में AB 6 रूट 3 सेंटीमीटर हो और AC बढ़ा 12 हो तो BC रूट B कमा तो 90 डिग्री हो जाएगा ऑपसन क्या हो जाएगा साथ का आपका सी बिल्कुल राइट एंस वर हो जाएगा इन सभी का सब्जिक्टिव कोशन हमारी आपको वीडियो के description box में मिल जाएगा आगे यादी संभाहुत तिर्भूज ABC की एक भूजा 12 सेंटीमीटर तदा संभाहुत तिर्भूज DEF की एक भूजा 6 सेंटीमीटर हो तो 6 तरफल बटे 6 तरफल ABC बटे में DEF का मान क्या होगा तो 4 अनुपात एक हो जाएगा आठ का आपका right answer option C हो जाएगा 9 नमर question के बढ़ते हैं तिर्भूज ABC एवं PQR तिर्भूज समरूप तिर्भूज है जिसमें AD6 ABBC पर लाम है ताथा PT PQR पर लाम है यादी परवर 9 PT परवर 7 सेंटीमीटर हो तो तिर्भूज ABC में तिर्भूज PQR का मान क्या होगा तो 16 अनुपा 25 हो जाएगा 9 नमर question का आपका right answer option C हो जाएगा 10 नमर question दिया है एक संभाहूं तिर्भूज की एक बुजा 12 सेंटीमीटर हो तो उसकी उचाई होगी तो उसकी उचाई हो जाएगा 6 और 6 रूट 3 हो जाएगा option के हो जाएगा 10 का भी right answer हो जाएगा 11 नमर question के और बढ़ते हैं इसे नमर से 10 हो जाएगा ना तो यहां से 10 हो जाएगा थ है ठीक है घंटे वर दो चैनगे तो यहां पर 9 यहां 5 हो जाएगा 5 हो जाएगा 5 पांच है तेरा है नमर कोचेंग किसी बाहि बिंदु पिस से ब्लित पर पी ए borवर फी two the old. छोपिची गली ओ तो यदि पी ए बरवर छह सेंटी मिटर कोए हो तो पर असपर्स रेखाई हो जाएगा Rescue कीन रूट तीन बटे में 2 सेंटीमीटर हो जाएगा आपसन क्या हो जाएगा 14 का भी आपका राइट इंस्वर हो जाएगा 15 नमर यादि साइन 20 तीट अब 20 डिगरी प्लस तीटा बरबाबर कोश्टीज तीटीज तीटा कमां तो तीश तीज तीगरी हो जाएगा 15 का एय आपक तो सी हो जाएगा कई आगे फिर्ट तो या इकस कोश ठीटा बरबर वन टैन थीटा तो य बरभर एकस स्क्वार माइस वाई स्क्वार का मान के होगा तो माइनस का दो हो जायगा ओप्शन गया एटारा का सी आपका राइट इंस वर हो जाएगा और इस नमर के 10 ठीटा 3 बट्टे में 4 तो साइन ठीटा का मान, तो 4 अपन 5 हो जाएगा, ओना इस का A आपका राइटेंस्वर हो जाएगा, 20 नमर कोशन देखते हैं, रूट में 1 प्लस कॉस A, 1 माइनस कॉस A का मन, तो कॉस A प्लस कॉट A हो जाएगा, ओप्सन क्या हो जाएग कि यह से आपका सी राइंसवर हो जायेगा है आगे यह प्रतम स्थे नियुक्ष निया से इंटेके सब्सक्रांज आपके साइंटार से साइन रोल जाएको हुजाए का इस कर ऌदे का ne तो यहीं आजाएगा और इसमें वन का गुना करेंगे तो यहीं आ जाएगा और यहीं आजाएगा आजाएगा तो यहीं आजाएगा आजाएगा अब दो दो ब्रीतों का च्छी तरफ़ल का अनिमाथ एकस एकस के नंदलग एकस के पावर य का पावर ऊटो उसकी तिर्जाओ का अनुपात होगा क्या जाएगा आपका एडियूटा अगल सब्सक्राइगा आगे है किसी ब्रिट का से तरफ़ल उनचाइव पाई केंट वर्ग चेंट तो 440 cm हो जाएगा 29 का आपका राइट एंसर ऑप्सन भी हो जाएगा तीस नमर कोशन दिया है एक प्रिक्ट का छेतरफल एंवर्ग के छेतरफल के बराबर हो तो उसकी परिमिती का अनुपात होगा तो दो कितना जगा दो अनुपात पाही हो जाएगा आपका बीडिम साण हो जाएगा एक दिस नमर यादी पी एक भर एक के पार सुर माइनस प्लस 6 की बराबर इतना दिया तो इसका मान की हो जाएगािए याणि कि अप्सन आपका राइट व्यानी कि आपकर दिक हो जाएगा निकिशन दिशन नमर कोशन नहीं लिके तुम मैंसे श्रहें से कौन दीवघास समुए करहां से इसका भाइज अप אנחנו नदी हो जाएगा दी आपका बिल्कूल राइट तो इसका मान क्यात करना है तो इसका मान माइनस ठीट हो जाएगा और माइनस ठीट एक जागा पर नौ हो जाएगा और कोशियं कोवरबरते हैं P के मान के लिए एक दिवघहास समेकर prompts 2x3घ्umm के मूल वास्तिक में समान होंगे एक हो जाएगा prediction को 35 का एपका राइटर्टन हो पाइब 5 हो जाएगा option क्या हो जाएगा से इसका ॥ हो जाएगा और तीस का आपका सी एंसवर हो जाएगा तो इसका राइट रेंसर आपका बी हो जाएगा चालिस नमर कोशन यह दिए एक्स बराबर माइनस वन दोनों समिकर टू एक्स एसक्वार प्लस थी एक्स प्लस प्लस पी बराबर जीरो तो क्यू एक्स स्क्वार मैनस की एक्स प्लस फॉर प्रवर जीरो तो ओवेशनीट मूलो की पी प्लस क्यू का मान होगा तो ऑप्सन के वाज़ागा सी हो जाएगा निकि दो आपका राइट एंसर हो जाएगा चलिए एक्स नमर कोशन दिया है एक घानाव की लंबाई और चौडाई करमसा 15 मी आप सेंटीमीटर बोर जावाले जन चांस सेंटीमीटर जारे लिए जात सकते हैं तो राइट एंसर हो जाएगा टाइबfinder का ऑ। तो उनके आयतोनों का अनुपाद क्या होगा तब 20 अनुपाद 27 हो जाएगा 45 नमर यदि वेलनों के वकर प्रिष्ट का चेतरफल 1760 cm स्क्वेर हो तो उसकी आधार के तिर्जिया 14 cm हो तो उसकी उंचाई क्या होगे तो 20 cm हो जाएगा 45 नमर कोशन दिया यदि धातू के पाइप की बाहे तिर्जिया 14 cm हो तो उसकी लामबाई 10 cm हो तो धातू का आहतन होगा तो 440 cm क्यों हो जाएगा 46 का आपका राइट एंस्वर ओप्सन सी हो जाएगा 47 नमर यदि किसी संकु के आधार के तिर्जिया आर और इसका तिर्यक चाहिए एल हो तो संकु का वकर प्रिष्टिय छेतरफल होगा तो पाई आर एल हो जाएगा आप्सन के हो जाएगा भी इसका राइट एंस्वर हो जाएगा 48 नमर यदि के 14 cm ब्यास वाले अर्ध गोले का कूल प्रिष्टिय छेतरफल होगा तो 198 पाई सी एमे स्कुएर हो जाएगा 48 का आपका बी राइट एंस्वर हो जाएगा उन्चास नमर एक संकु का आयतन 570 cm Q है तो इसके आधार पर छेतरफल 214 cm है तो इसके उचाई है तो उचाई के हो जाएगा 15 cm हो जाएगा उन्चास का आपका बी राइट एंस्वर हो जाएगा 50 नमर के वर बड़ते हैं 50 नमर कोशन दिया है यदि एक गोला के तृजिया 2R हो तो इसका आतन होगा तो इसका आतन हो जायगा 8 Pi R Q 3 हो जायगा 50 का आपका राइटेंस वर option Z हो जायगा 51 नमर के समनांत तर स्रेणी मैनस 3 कमा 1 अपन 2 2 ही गारवाप्त थो 28 हो जाएगा है जाले आगे कोश्चे के ओर बढ़ते अगर आप चैनल पड़नाएं है चैनल को सब्सक्राइब निए दिन के तो चैनल को सब्सक्राइब को दिए कि इसका सब्जेक्टिव कोशन हमारी सब्सक्राइब चैनल पर मिलेगा जाकर आप वहां से चेक आउट कर सकते हैं समनांतर स्रेटी दो चार छे आट के प्रथम पचास पदो का योग क्या होगा तो पचीस सो पचास हो जाएगा ऑपसेन क्या हो जाएगा तीरपन हो जाएगा टीर आपका राइट अपसेन और हो जाएगा आगे बिंदू के 2 cos theta जीरो तथा 0,2 sin theta के बीच की दूरी है तो बीच की दूरी कितना हो जाएगा 1 हो जाएगा पाजपन का आपका right answer option है हो जाएगा 56 नमर कोशन है सरल देखा है x बराबर minus 2 तथा y बराबर 3 का कटान बिंदू है तो minus 3,2 हो जाएगा 54 का आपका right answer option D हो जाएगा पाजपन नमर कोशन है बिंदू वो 7 कमा minus 4 यवंप minus 5 कमा 1 के बीच की दूरी है तो 5 हो जाएगा 57 का आपका right answer option D हो जाएगा अंठावन नमर वाई अक्ष पर हुआ बिंदू जो बिंदू वे 5 कमा minus 2 यवंप minus 3 कमा 2 के सम दूरी हो तो 2 कमा 2 हो जाएगा option क्या हो जाएगा T इसका answer हो जाएगा आगे देखिए आगे question है P Q RS एक आयतन है जिसके C से 0 कमा 0 Q 6 कमा 0 R 6 कमा 2 यवं S बरबर 0 कमा 2 के आयतन का 6 पल होगा तो इसका right answer हो जाएगा यानि के 8 हापका right answer हो जाएगा आगे यदि A बराबर 0 है B बराबर इतना है C बराबर तो तिर्भूज ABC के सिर्ष हो तो ABC का 6 पल होगा तो ABC का 1 बटे में 2 AB हो जाएगा 60 का option B आपका answer हो जाएगा आगे एकसर्ट नमर कोशन दिया है आपका निमली खित में से कौन बहुपद नहीं है तो आपका right answer क्या हो जाएगा ना देखे आपका right answer हो जाएगा यह जो है ना आपका बहुपद नहीं है इसका घात कितना होगा जाएगा तो देखे 6 प्लस option क्या जाएगा यानि कि 6 आपका right answer हो जाएगा तो क्या हो जाएगा आपका option क्या हो जाएगा माइनस का root में 11 हो जाएगा और 11 हो जाएगा जाएगा option क्या जाएगा C इसका answer हो जाएगा चलिए आगे question 64 नुमर यादी minus 2 और minus 3 2 गात समेकर एकस स्क्वार प्लस ए ए प्लस 1 एकस प्लस बीके सुन्यक हो तो तो एक कमान माइनस 2 हो जाएगा और बी कमान माइनस 6 हो जाएगा 64 का right answer आपका option C हो जाएगा 65 नुमर कोशन यादी बहुपत एकस स्क्वार माइनस 9 एकस प्लस एक के सुन्यक का गुर्ण फ्लस आट हो तो एक कमान होगा तो एक कमान आपका माइनस करना हो जाएगा 65 का आपका right answer option B हो जाएगा 66 नुमर कोशन यादी बहुपत पी एकस एकस स्क्वार माइनस 4 के सुन्यक अलफा और बीटा हो तो अलफा बीटा में 4 का मान होगा आपसन क्या जाएगा 66 का C आपका right answer हो जाएगा और 66 नुमर कोशन है यादी एकस एकस के पावर 4 और माइनस का 2 एकस माइनस 1 प्लस 2 जी एकस स्क्वार माइनस 3 एकस प्लस 2 का भाग दिया जाता हो तो भाग फाल का घात होगा तो right answer का C हो जाएगा यानि 79 का right answer आपका C हो जाएगा चलिए 70 नुमर यादी बहुपत एकस स्क्वार माइनस 3 एकस प्लस 1 माइनस 5 तुन एक आलफा और बीटा हो तो आलफा प्लस 1 बीटा प्लस 1 का मान होगा तो माइनस का क्या जाएगा 4 हो जाएगा 70 का C एकस राइट एनस 5 हो जाएगा एका 70 नमर प्रतहम 10 बीटाम संख्याओं के माइन ऩाश हैं तो प्रतहम 10 बीटाम संख्याओं के माज़े क्स जाएगा तो इसका right answer जाएगा option क्या आजाएगा C, इसका right answer हो जाएगा बहुत्तर नमर कोशन दिया है, इतना दिया है तो इसका माधी का ग्याद करना है तो इसका माधी का कुल कितना जगा, एक कोईस आजाएगा कितना जगा, एक कोईस, आपका right answer का जगा, बहुत्तर का C, right answer हो जाएगा तिगात नमर Qression दे है इसका बहुला ज्याद करना है तो बहुला क्याया जाएगा झांगे एक बार दो बार ठीक है एक बार दो बार त्पिर तीन बच्छफद श्ये आज जाएगा Option क्या जगा भी इसका राइटेंष सब्सक्राइगा आगे एक बर्माध्य हमें, बहुल की करमije से इत्elli इतना देख हे इसका माध्य हो गया तो माध्य हो जाएगा सब्सक्राइब च्चेवाइब बच्चेवारी करेंद आपका अप्साने हो जाएगा सैत्था नम्र यादी पी बराबर 0.4 तो पी ये कमन हो गए तो 0.6 हो जाएगा ऑफसन क्या ज़ीगा सद्था कभी राइट एंसवर हो जाएगा औरतार नमरे दो पासवों को फिकने में संभव परिणाम के साल में है तो इसका राइटन स परोपतों के साल हो जगानी एक तो पासवों संभव परिणाम आंग है तो 36 हो जाएगा ना पासे बोल रहे हैं 你有 ettники मिला हिसे दो चसद का ऐस मैं अपसन के आगैस दू क्या Prison संख्यां घरना के प्रच्ट हैं फोसा कर देखे इसका राइट बिंस ok प्रतिछेदी सरण रखाए होंगे तिरासी का राइट इसर आपका अप्संस ही हो जाएगा चाहरासी नमर कोशन समिक्रन निकाए टू एक्स मान के लिए एक समिक्रन है तो इसका मान के होगा तो दस हो जाएगा 85 का आपका राइट एंसर आप्सन भी हो जाएगा अगर अप चैनल को आना है चैनल को सबस्क्राइब को बीडियो को लाइक कर दीजीए गाच गर निमली की आपका और 1 topics , आपका option C हो जाएगा 87 का कोरशन P के मान के लिए involve तो इसका राइट एंसर हो जाएगा जाएगा आगे है यादि ए इन समनांतर स्रेटर में इन पद का एपचीज है तो एटेन का मान क्या होगा तो इसका राइट एंसर हो जाएगा और 89 कोशन 37 का समनांतर स्रेटर में दूसरा पद 13 और इसका 25 पद 5 तो समनांतर का स्रवांतर होगा तो 4 हो जाएगा ऐसक हो जाएगा अज जान का पर Сबस्तर के प्रत् mesmo का योग इन बान बाहन खोषेगा इनन ओसा पूर हो जाएगा कि मैं ढें देखिए के इसका सरल्टम रूप पूछा व्सका सरांट पोटी caffeine का फोटीम हो जाएगा इसका कॉषन का एंसर दी हो जाएगा इसका सब्सक्राइब कर लिए अगले वीडियो में अभी तक आप लगों चैनल को सब्सक्राइब कर लिए तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लिजेगा कर लिए जरूर से सब्सक्राइब करने लिएगा कर लिए दूर ये तकाई रहा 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 है सब्सक्राइब कर लिएगा रहा है